हेलो हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो ये देखो दोस्तों, मैंने थोड़ा थोड़ा बचा हुआ कपड़ा लिया है। देखो इस तरीके से प्रिंट भी है और प्लेन भी है। देखो साइड में से कमीज में से बच जाता है थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत सलवार में से बच जाता है। तो उसको हम एक रीयूज करके सुंदर सा doormat बनाएंगे, जिसे बनाना बिल्कुल आसान है। तो ये देखो मैंने इसकी चौड़ाई ली है 5 इंच। इस तरीके से हमें इसकी 5 इंच चौड़ाई लेनी है। इस तरीके से देखो यहाँ से अब हम इसकी कटिंग करेंगे। ऐसे ही हमें चौड़ाई के अंदर 5 इंच कट करना है और लंबाई हमें जितनी भी लंबाई है इसको इसके अनुसार लेंगे। फिर हम देखो इस तरीके से इसके अंदर ये छोटी छोटी ऐसे सले डालेंगे। इस तरीके से देखो ऐसे हम सले डालते जाएंगे और सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से देखो इसको फोल्ड कर लिया। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा कपड़ा उठाएंगे, इसको इस तरीके से ये थोड़ा सा उठाया, यहाँ पे सले डाली, ये थोड़ा सा उठाया, इस तरीके से एक सल डालेंगे इसके अंदर, फिर सिलाई करेंगे। फिर हम थोड़ा सा कपड़ा उठाएंगे, फिर सिलाई करेंगे। इस तरीके से हम इसको सी लेंगे। ऐसे ही हम जितनी ये हमारे पास में कतरन है बची हुई उसको हम ऐसे कटिंग करके 5 इंच चौड़ाई के अंदर फिर हम इसको इस तरीके से सिलाई से कवर करेंगे, जितनी भी हमारे पास में कतरन है उन सबको। तो ये देखो दोस्तों, इस तरीके से मैंने सलें डाल के इसको तैयार कर लिया है। ऐसे ही हमें बाकी सिलाई करनी है। देखो कितनी सुंदर लग रही है। अब हमें एक प्लास्टिक का थैला चाहिए, तो ये मैंने प्लास्टिक का थैला लिया है, इसको मैंने सर्कल के अंदर काट लिया है। अब देखो हमें इसके ऊपर कैसे एक सुंदर सा doormat तैयार करना है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस तरीके से जो मैंने ये सलें डाल के पट्टी तैयार की है इसको यहाँ पे रखेंगे इस तरीके से और यहाँ हम सिलाई करेंगे। जैसे हमने सर्कल के अंदर प्लास्टिक के थैले को काटा है उसी तरीके से हम राउंड शेप में लेते हुए इस पट्टी को लगाएंगे। इस तरीके से हमें बिल्कुल ही कॉर्नर के ऊपर ये पट्टी लगानी है, बीच में इस तरीके से। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने इसका एक राउंड कंप्लीट कर दिया है। कितना सुंदर लग रहा है देखो। ये देखो इस तरीके से मैंने कॉर्नर के ऊपर लगा के एक राउंड कंप्लीट कर लिया। अब देखो हमें नेक्स्ट कैसे लगानी है पट्टी को। इसी तरीके से हम पट्टी को रखेंगे। जो हमने पहले सिलाई की है उसको हमें नीचे की ओर रखना है ताकि वो सिलाई दिखे ना। ऐसे थोड़ा सा यहाँ पे रखेंगे, देखो इस पट्टी को यहाँ रखेंगे और सिलाई करेंगे इस तरीके से। जो हमने फर्स्ट पट्टी लगाई है उसको थोड़ा सा हम नीचे की ओर लेंगे। जो हमने फर्स्ट सिलाई लगाई है उसको सिलाई को अटैच करते हुए इस तरीके से हम इसको कवर करेंगे।
ताकि वो हमने सिलाई लगाई है वो दिखे ना। ऐसे ही हम इसको राउंड को कंप्लीट करेंगे इस तरीके से। बिल्कुल हमें बारीक बारीक सिलाई करनी है। तो ये देखो दोस्तों, इस तरीके से हमने जैसे हमने फर्स्ट राउंड लिया है उसी तरीके से हमें सेकंड राउंड कंप्लीट करना है। तो ये देखो दोस्तों, मैंने सेकंड राउंड भी कंप्लीट कर लिया है, कितना सुंदर लग रहा है। इसी तरीके से हम फिर से नेक्स्ट राउंड लेंगे, यहीं पे पट्टी लगाएंगे इस तरीके से। ये देखो मैंने इसको काफ़ी बना लिया है, कितना सुंदर लग रहा है। ऐसे ही हम जितना ये बाकी बचा है उसको हम इसी तरीके से पट्टी रखते जाएंगे और इसको कवर करते जाएंगे। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन का बटन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ नए वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। देखो मैंने पूरे को कंप्लीट कर लिया है। अब जो बीच में थोड़ी सी जगह बची है यहाँ पे हम कुछ कतरन लगाएंगे। तो ये देखो ये मैंने कतरन ली है, इसको हम सर्कल के अंदर कट करेंगे, ऐसे रखेंगे। और एक मैंने ये चूड़ी ले ली है, इससे हम ऐसे शेप बनाएंगे और इसकी हम सर्कल के अंदर कटिंग करेंगे इस तरीके से। इसको हम कट करके जो बीच के अंदर जगह बची है वहाँ पे हम इसको सिलाई से अटैच करेंगे। देखो इसको इसके ऊपर इस तरीके से रखना है और यहाँ हमें Round shape में एक सिलाई लगाएंगे। तो ये देखो मैंने सिलाई लगा ली। इसके साथ ही हमारा पायदान बनकर तैयार हो गया है। Bye friends, thank you for watching.